नमस्कार दोस्तों, Ultimate Health and Home Remedies चैनल में आप सभी का स्वागत था, Ultimate Health and Home Remedies आपकी सेहत का खयाल बखू भी रखता है दोस्तों आद में आप लोगों को कुछ ऐसे वर्काउट बताऊंगा जो आप लोगों को खड़े रहकर करना है और साथ ही आप लोगों की जो बैली फैट है उनको रेड्यूस करने में आप लोगों की हल्प करेंगे तो ये सभी वर्काउट जो है वो 40 सेकंड के रहेंगे और इन सभी workouts में आप लोगों किया जो belly है वो common रहेगा कि belly fat को reduce करना है visceral fat को कम करना है, subcontinuous fat को कम करना है, metabolic rate को increase करना है, cardio increase करना है यह सभी जो है इसमें सामिल रहेंगे, first workout जो है आप लोगों के सामने है binding hand, standing crunch में इसको नाम दिया है, और यह 40 seconds तक आप लोगों को करना है तो इसके लिए आप लोग खड़े रह जाएए, और खड़े रहकर आपने दोनों हाथों को आपस में bind कर लीजिए उसके बाद में chest के पास आप लोगों को रखना है, अब आप लोगों को अपनी एक knee को यानि की एक घुटने को ऊपर उठाते वे, मोडते वे, जो है जस्ट विप्रीत कोहनी की और लेकर आना है, ठीक है, तो यह आप लोगों का 40 seconds का workout है और इस workout से अगर आप लोग देख पा रहे हैं, तो upper belly जो है, lower belly की और एक दूसरे की squeeze कर रहे हैं, आपस में एक दूसरे को push कर रहे हैं अब आप लोगों के पास जो है, वो resting time है, just second का resting time इन सभी exercises के बीच में आप लोगों को मिलेगा resting time complete होता है, next exercise की ओर सलते है, cross leg palm touch cross leg palm touch का मतलब है, आप लोगों को सीधे खड़े रहना है, दोनों पैरों के बीच में थोड़ा सा gap होना चाहिए और उसके बाद में सामने दोनों हाथों को रख लेना है, ठीक है, जैसे कि आप लोग high knee exercise करने है अब जो cross leg है, यानि की cross and or cross leg को अपस में leg को उठाना है, और जो आप लोगों का pair के जो toys हैं, उनको आप लोगों को किस से touch करना है आप लोगों को हाथों से, हाथों के जो अहतेलिया हैं, उनसे आपस में touch करना है तो इससे भी आप लोग अगर देखेंगे तो आप लोगों को जब आप लोग अपना पैर उठाते हैं तो उपर की ओर तो आप लोगों की जो बैली है वो आप लोगों पर इंगेज रहती है इससे तो इससे आप लोगों को फर्क महसूस होगा बैली को रेड्यूस करते हैं करने के लिए आप लोगों को दोनों हातों को सामने रखना है और उसके बात में एक जगह पर ही आप लोगों को अपनी घुटने को मोड़ते हुए अपने चेस्ट के और लेकर आना होता है तो थोड़ा सा आप लोगों को नॉर्मल लो इंपेक्ट एक्सेस की तरह ही इसको रिट करना है पहले लेकिन अगर आप लोगों के गुटने भी मजबूत हो सकते हैं लेकिन अगर आप लोगों को कीसी परकार केंदरी है तो आपने फीजो थरेपिस्ट के सला जरूर ले और आ आप लोगों के बटक्स जो है या आप लोगों के जो ग्लूट्स है वो अच्छे भी बन सकते हैं नंबर फॉर एक्सराइज के हम लोग बात करते हैं इस एक्सराइज का जो नाम है वो है स्पाइडर मैन प्लांक को आप लोग कैसे करते थे आप लोग एक प्लांक पोजिश को दो बार Elaiden को भूख सब्सक्राइब सब्सक्राइब अपर 16 में पूख लुख लिए को घुटने से अपने को अगशे प्रस्ट द्रय वौज फिर कन आईनी को डेख सकते हैं यह कितनी ज्यादा है या कम है उसके प्रस्टे बाते शोब рес। लेक्टनने लेफट्ट वर्काउट हम लोग चलते हैं नमबर फिप्ट वर्काउट के लिए साध़े रेज का नाम मैंने रखा है साइडियल रेज पांग्य ँपिए अपर उठाएंगे और लेफ्ट साथ के पड़न के पाम के और टक्षट bar बोलते हैं यह आप के लिए बहुत जल्दी तो यह exercise भी पलोगों के लिए बहुत अच्छी है और खड़े रहकर ही आप लोगों करनी है तो belly fat reduce कर लिए या standing abs exercise भी आप लोग बहुत कर सकते है जैसा कि आप लोगों को पता है कि các exercise पोटी है resting time आप चल रहा है और आप लोग जो है अपनी figure को देख सकते हैं, next workout आप लोगों के लिए छटा workout और इसमें आप लोगों को squat और side leg, raise या side leg kick आप लोगों को लगाने, इस workout को भी आप लोगों को 40 seconds के लिए करना है, इसमें आप लोग देखे, squat position ले रहे हैं, उसके बाद में आप ल left side gear kick लगाएंगे, उसके बाद में squat position लेके आप लोगों right side gear kick लगाएंगे, इस exercise भी आप लोगों को 40 seconds के लिए करनी है, और अगर आप लोग इसका आसर देखना चाहें, तो आप लोग जब बैठते हैं, और उखडे होते हैं, और side में kick लगाते हैं, तो आप लोग देख स चुका है, अपने आपको देख सकते हैं, आइने में rest कर सकते हैं, muscles को मजबूती देने के लिए rest कर सकते हैं, इंची टेप से आप लोग जो है, अपना figure जो हुसे test कर सकते हैं, कि कि इतना size में कम हुआ है, next exercise हम लोग चलते हैं, squat spider man plank standing position, squat साथ में करना है, और spider man plank भी आप ल कीजिए, इसमें आप लोग देखेगा कि आप लोगों के जो side fat वो कितना जल्दी reduce होता है, तो इसे belly की जो rectus abdomen है, आप लोगों की muscles, वो engaged रहती है, आप लोगों के glutes की muscles है, medius और maximus muscles, वो engaged रहती है, hamstring muscles है, वो engaged रहती है, तो ये भी आप लोगों के 40 second का workout आप लोगों को करना है, अब resting time चल रहा है, तो हम लोग नवी exercise की ओर सुनते है, नवी exercise में standing cross crunch, बहुत अच्छी exercise है, ये dancing step भी आप लोग कर सकते है, कि एक just whip, विपरीत हाथ वाली कोहनी को just आप लोगों के दूसरे leg की जो पैर का जो भूटना है, उससे आप लोगों को touch करना है, तो इस 40 seconds के लिए आप लोगों को exercise करनी है, और 40 seconds complete होने के बाद हम लोगों को rest करना है, लेकिन जब आप लोग देखेंगे कि armpit का fat भी reduce होगा, आप लोगों का cardio भी मजबूत होगा, आप लोगों की जो कोहनी है, आप लोगों की जो thighs muscle से वो भी ज्यादा strong बनेगी, तो कितने benefits आ वो आप लोग देख सकते हैं, तो side का fat जल्दी reduce हो सकता है, आप लोगों का और आप लोगों को फाइदा भी मिल सकता है, muscles toned बन सकती है, तो muscles को toned बनाना है, तो इस अभी exercise को आप लोगों को करना जरूरी है, सुगर उठके पीजिए, सभी के बीच में 10 seconds का rest है, दूसे भ दोनों हाथों को आपस में फैलाना है, और state position, constant position में आप लोगों को रखना है, उसके बाद में आप लोगों का जो right वाला पैर है, उसे उठाना है, और अपने palm से हतेली के जो पैर है, उसे टच करने की कोशिस करना है, अगर टच हो तो ठीक है, नहीं टच हो तो कोई बात हैं लेकिन raise जितना कर सके अपने पैर को उतना आप लोगों को उठाना है, तो इससे आप लोगों की जो glute muscles हैं जादा इंकिस रहती है, और side का fat reduce करने में आप लोगों को help मिलती है, और अब फिर से आप लोगों के पास आ चुका है the second का rest, और resting time complete होगा ही, उसके बाद हम लोग चल देंगे last exercise यानि की आप लोगों की 10 वी exercise और ये last exercise है running high नहीं, fastly आप लोगों को करनी है जितनी देर आप लोग कर सके, तो दोस्तों ये पूरा वीडियो आप लोगों को कैसा लगा मुझे जरूर बताएगा, comment करके आप लोग मुझे बता सकते हैं, और even आप लो करतें, intimate health and home remedies को, ताकि आप लोगों को different types के exercise भी आप लोगों को मिल सके, अगर आप लोगों को अलग लग परकार के exercise चाहिए है, तो please मुझे comment जरूर कीजिए का, और share कीजिए का इस video को Instagram, Facebook, WhatsApp जहां पर आप लोग share करना चाहें, धन्यवाद